Hi everyone, last lecture में हमने Orthographic Projection का थर्ड क्वेश्चन देख लिया था। आज हम लोग फोर्थ क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो जो भी क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ उसको आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। उसके बाद भी कुछ प्रॉब्लम अगर होता है प्रैक्टिस करने में या फिर ड्रॉ करने में तो आप लोग कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर जो भी आपका कॉन्टैक्ट मोड है वो उससे आप मुझसे पर्सनली वो चेक करा सकते हैं आपने सही बनाया है कि नहीं। Because practice अगर आप नहीं कीजिएगा तो वो समझ में नहीं आएगा आपको कि ये बनेगा कैसे। Because देखने में तो लगेगा कि हाँ मैं बना लूँगा, बट उसको प्रैक्टिस करना काफ़ी ज़रूरी है। तो हम लोग देख लेते हैं अपना फोर्थ क्वेश्चन क्या है। तो आप लोग जैसे स्क्रीन पर देखते हैं वहाँ पर स्क्रीन पर देखिए फोर्थ क्वेश्चन हमारा जो भी इमेज है, जो isometric view है जिस जिससे हम लोगों को बनाना है ऑर्थोग्राफिक, वो हम लोग वहाँ पर देख लेते हैं। तो वहाँ पर देखिए राइट साइड में आप लोगों को एक फिगर दिया गया है, इसी का हम लोग को Orthographic View ड्रॉ करना है। चाहे तो एग्जाम में टू व्यू पूछ सकता है या ऑल व्यू पूछ सकता है या थ्री व्यू पूछ सकता है, तो आप लोग उसके हिसाब से देख लीजिएगा। अगर टू व्यू बोलता है तो दो ही व्यू हम लोग बनाएंगे, फ्रंट व्यू टॉप व्यू बना लेंगे, हमारा काम हो जाएगा। तो देख लेते हैं यहाँ पर, तो एरो का सिंबल यहाँ पर इस साइड है, तो एरो का सिंबल मतलब हम लोग समझ चुके हैं। एरो मतलब क्या होता है कि उधर से हम लोग को फ्रंट व्यू लेना है। तो ये हमारा इधर से इस साइड से फ्रंट व्यू हो जाएगा। जब फ्रंट इस साइड से हो जाएगा तो राइट, तो साइड व्यू क्या हो जाएगा, ये वाला व्यू हो जाएगा। तो ये हमारा लेफ्ट में है, लेफ्ट और राइट हमने सीखा था कि लेफ्ट जिधर भी हमने हमने फ्रंट लेना है तो फ्रंट की तरफ हम लोगों को फेस कर लेना है, तो वो हमारा उस उस साइड हमारा फ्रंट व्यू हो जाएगा। Left hand side left hand view, right hand side right hand view. तो ये हमारा लेफ्ट में है तो ले ये हो गया लेफ्ट हैंड साइड व्यू। तो ये व्यू कहाँ बनने वाला है, ये फ्रंट व्यू के राइट में, मतलब फ्रंट व्यू अगर हम लोग यहाँ बनाएंगे, एलिवेशन यहाँ बनाएंगे, उसके राइट में आपको वहाँ पर बनने वाला है। ये तो हमने सीख लिया, मतलब फ्रंट व्यू जहाँ होगा उसके राइट में आपको बनाना होगा लेफ्ट हैंड साइड व्यू, तभी होता है वो फर्स्ट एंगल Projection मेथड। अब फ्रंट व्यू हमने बना लेगा, टॉप टॉप व्यू फिर हमें बनाना होगा। टॉप व्यू के लिए हम लोग ऊपर से देखेंगे तो ऊपर में क्या दिखेगा वो हम लोग जब टॉप व्यू में डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर देख लेंगे। तो यहाँ पर देख लेते हैं फ्रंट व्यू में हमें क्या क्या ड्रॉ करना होगा। तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड फिगर नहीं है, सिंपल फिगर है। फ्रंट व्यू में हमें ये बॉक्स टाइप का दिखने वाला है, ये सिक्सटी का ये वाला इस टाइप का शेप जो है वो बस हमें इतना ही दिखने वाला है, इसके अलावा हमें कुछ भी नहीं दिखेगा। ये फ्रंट व्यू में हमें दिखने वाला है। जो भी हमारे सामने वर्टिकल फेस है फ्रंट ऑब्जेक्ट का वही हमें दिखता है फ्रंट व्यू में। तो वर्टिकल फेस सिर्फ हमारा यही है। तो इसका डायमेंशन हम लोग को देख लेना है, ये सिक्सटी का है हॉरिजॉन्टल, और हाइट इसका फोर्टी यहाँ दिया हुआ है। ये हमारा फोर्टी का लाइन ड्रॉ हो जाएगा। फोर्टी का लाइन ड्रॉ होने के बाद ट्वेंटी ट्वेंटी का दोनों साइड हमें अंदर जाना है, तो ये वाला जो गैप है वो ट्वेंटी का हो जाएगा, ये वाला जो गैप है वो ट्वेंटी का हो जाएगा, मतलब ये जो हमने विड्थ लिया है तो ट्वेंटी का यहाँ लाइन ड्रॉ हो जाएगा, ट्वेंटी का यहाँ लाइन ड्रॉ हो जाएगा। फिर ये हाइट जो है यहाँ पर, यहाँ पर जो हल्का सा यहाँ तक दिया हुआ है वो वो टेन एम एम है, तो फिर हमें टेन एम एम नीचे चले जाना होगा और नीचे जाकर दोनों लाइन को ड्रॉ मिला देना होगा। तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना होगा, एक सिक्सटी एम एम का लाइन ड्रॉ करना होगा। पहले एक्स वाई लाइन ड्रॉ कर लेंगे, रेफरेंस लाइन ड्रॉ कर लेंगे, उसके ऊपर फिर हमने फ्रंट व्यू में सिक्सटी एम एम का लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर दोनों तरफ वर्टिकल वर्टिकल फोर्टी फोर्टी दिया हुआ फोर्टी ड्रॉ कर लेंगे, फिर ट्वेंटी अंदर चले जाएंगे, ट्वेंटी अंदर चले जाएंगे, और जहाँ पर भी जो बीच का ट्वेंटी बचेगा उसको हम लोग ला, लास्ट में टेन एम एम टेन एम नीचे जाकर मिला देंगे। तो काफ़ी सिंपल है, इसको हम लोग पहले बना लेते हैं, फिर हम लोग टॉप व्यू डिस्कस करेंगे, because फिर टाइम ज़्यादा हो जाता है एक ही बार डिस्कस करने पे, फिर बाद में डिस्कस करना होता है, तो हम लोग पहले फ्रंट व्यू बना लेते हैं। तो आप लोग देखिएगा वहाँ पर मैं छोटा सा इमेज वहाँ पर आपको शो कर देता हूँ, आप लोग डायमेंशन वहीं से देखते रहिए कितना कितना डायमेंशन दिया हुआ है। सबसे पहले मैं एक्स वाई लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लेता हूँ। जस्ट हॉरिजॉन्टल होना चाहिए, आप लोग इसको मिला लीजिएगा शीट से कि आपका हॉरिजॉन्टल कहाँ पर आ रहा है। तो एक्स वाई लाइन ड्रॉ कर लीजिए। हमें साइड व्यू भी बनाना है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसको एक्सटेंड करके ड्रॉ करता हूँ, बिकॉज बाद में फिर हमें ज़रूरत पड़ता ही है ये। तो मैं एक्स वाई यहाँ पर लिख लेता हूँ, थोड़ा सा और इस साइड कर लेता हूँ, स्पेस कम नहीं होना चाहिए। ये मानते हैं हमारा एक्स वाई हो गया। फिर देखेंगे ज़रूरत होगा तो आगे एक्सटेंड भी कर देंगे। अब मैंने देखा था इमेज में, आप लोग वहाँ पर देखिए फ्रंट व्यू में हमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन दिखने वाला है जिसका डायमेंशन 60 का है। तो 60 का एक हॉरिजॉन्टल लाइन हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। तो एक्स वाई लाइन से थोड़ा सा गैप पर, अब कितना गैप होगा वो आपको ऑलरेडी पता है, गैप हम लोग अपने मन से लेते हैं, वहाँ पर कोई फिक्स नहीं रहता है, बिकॉज क्वेश्चन में यहाँ पर दिया नहीं रहता है कि कितना गैप आपको लेना है। कभी भी नहीं देगा इस वाले क्वेश्चन में, आइसोमेट्रिक्स ऑर्थोग्राफिक में कभी भी गैप नहीं देगा एक्स वाई लाइन से कितना है। तो हम लोग 60 का यहाँ पर बना लेते हैं। ये हमारा 60 का हो गया है। तो हमने हॉरिजॉन्टल लाइन आपको इमेज में दिख रहा है वो वो हमने ड्रॉ कर लिया। अब हम लोगों को वर्टिकल लाइन ड्रॉ करना है, तो वो 40 का क्वेश्चन में आपको आई थिंक दिया हुआ है। देखिए वहाँ पर वर्टिकल जो हमें दिखने वाला है फ्रंट व्यू में वो 40 का है। तो 40 का हमने लाइन ड्रॉ कर लिया है। लाइन ड्रॉ कर लेते हैं हम लोग, जस्ट वो वर्टिकल होना चाहिए। आप लोग मिनी ड्राफ्टर रोलर स्केल के हेल्प से ड्रॉ कर लीजिए 40। उसके बाद फिर यहाँ 40 का हमने ड्रॉ कर लिया है। 40 का हमने हाइट पे चले गए, 40 40 दोनों तरफ आ गए हैं, 60 का ये हो गया है। अब फिर हमने 20 20 का लेना है, आपको वहाँ दिख रहा होगा यहाँ पर 20 है, फिर बीच में 20 है, फिर यहाँ पर 20 है। तो 20 पर एक लाइन, 20 पर एक लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन, और फिर 10 एम एम नीचे चले जाना है और फिर उसको मिला देना है। तो हम लोग कर लेते हैं इसको 20 20 पर। थोड़ा सा हमें 20 क्या करना है, 20 का ड्रॉ कर लेते हैं। साइड भी 20 का ड्रॉ कर लिया हमने। 20 का ड्रॉ करने के बाद टेन टेन एम हमें नीचे आ जाना है, तो टेन एम हम लोग नीचे आ जाते हैं। आपको दिख रहा होगा वहाँ इमेज में टेन एम हमें डाउन पर आना है।
टेन एम एम इधर से भी आ जाना है। इसको फिर हम लोग हॉरिजॉन्टल लाइन से मिला देते हैं, ऑटोमेटिक ये बीच का भी ट्वेंटी हो जाएगा। तो फ्रंट व्यू में हमें यही दिखने वाला है। फ्रंट व्यू में हमें नीचे का सिक्सटी ये दिखेगा, ये हाइट फोर्टी दिखेगा, ये ट्वेंटी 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 दिखेगा और ये टेन एम एम का गैप दिखने वाला है। तो ये चीज़ें हमने ड्रॉ कर लिया है। यहाँ पर डायमेंशनिंग हम लोग कर लेते हैं। टोटल हाइट यहाँ पर फोर्टी है तो फोर्टी हाइट हमने मार्क कर देना है, ये फोर्टी हो जाएगा। उसके बाद ये सिक्सटी है तो सिक्सटी पर हमने बना लेना है, ये सिक्सटी हो जाएगा, या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी पर भी मार्क कर सकते हैं। मैं वैसे ही कर देता हूँ, ट्वेंटी ट्वेंटी पर कर देता हूँ इसको, थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ इसको, बिकॉज ट्वेंटी ट्वेंटी पर भी हमें शो करना होगा, तो यहाँ पर मार्क करके ट्वेंटी ट्वेंटी पर शो कर देते हैं, बिकॉज ये गैप भी हमें शो यहाँ पर करना है। ये ट्वेंटी हो गया, बिकॉज सारी डायमेंशन आपको शो करनी होगी, यहाँ पर जो भी डायमेंशन है वो आपको दिखाना होगा। ट्वेंटी, ये भी ट्वेंटी। ये हाइट हमारा बचा हुआ है, ये हाइट देख लेते हैं यहाँ पर। ये वाला हाइट जो यहाँ पर शो करना था, ये टेन एम एम का जो गैप है यहाँ पर, ये वर्टिकल हाइट, तो वो गैप यहाँ से लेके यहाँ तक है। तो हम लोग क्या करते हैं, एरो हेड ऊपर में कर देंगे यहाँ पर, बिकॉज स्पेस कम है टेन एम एम का, इसलिए हम लोग यहाँ पर पहले एक्सटेंशन लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद फिर यहाँ पर एरो हेड ऊपर में बाहर में बना लेते हैं। जहाँ पर भी छोटा डायमेंशन होता है, मतलब जहाँ जहाँ पर लिखना पॉसिबल नहीं होता वहाँ ऐसे किया जाता है, एरो हेड बाहर कर दिया जाता है और अंदर में लिख लिया जाता है वहाँ पर। यहाँ पर टेन लिख लीजिए डायरेक्ट। हाँ, थोड़ा रब हो गया, उसको मैं ठीक कर लेता हूँ। ठीक है, ये हमारा फ्रंट व्यू कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग को टॉप व्यू में देखना है कि क्या-क्या बनने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग टॉप व्यू में कंस्ट्रक्शन लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, जो लाइट पेंसिल से हमने ड्रॉ करना है। तो कंस्ट्रक्शन लाइन हम लोग बना लेते हैं, जहाँ जहाँ हमें कॉर्नर मिला है वहाँ वहाँ हम लोग उसके हिसाब से कंस्ट्रक्शन लाइन ड्रॉ करेंगे सबसे पहले। उसके बाद फिर देखेंगे टॉप व्यू में हमें क्या दिखने वाला है। तो यहाँ लाइट पेंसिल से आपको लेना है, लाइट पेंसिल से नीचे तक ड्रॉ कर लेना है, उसी के बीच में हमारा टॉप व्यू बनता है, इसलिए हम लोग ये ड्रॉ कर लेते हैं। और जो भी लाइंस होते हैं वो इसी कंस्ट्रक्शन लाइन पर आता है। यहाँ हमने ड्रॉ कर लिया, उसके बाद यहाँ से होगा ये डायरेक्ट मैं यहाँ से ड्रॉ कर देता हूँ, अंदर वाला इमेज को फ्रंट व्यू को छोड़ देता हूँ। ऐसे आपको ड्रॉ अंदर से ही करना है लाइट पेंसिल से।
ये हमने इस वाला पॉइंट का यहाँ गया है, इस वाले पॉइंट का यहाँ गया है, इसको यहाँ ले गया है, इसको यहाँ ले गया। आपको काफ़ी लाइट पेंसिल से ड्रॉ करना है, टू एच पेंसिल से ड्रॉ करना है और काफ़ी लाइट दिखना चाहिए, बिकॉज ये सब कंस्ट्रक्शन लाइन है, बस हमें हेल्प कर रहा है ड्राइंग में। अब हम लोग देख लेते हैं टॉप व्यू में आपको क्या वहाँ पर बनाना है, क्या दिखेगा। देख लीजिए आप लोग वहाँ पर देख रहे हैं टॉप में हमें ड्रॉ करने के लिए टॉप व्यू हम लोग को ऊपर से देखना होगा, इमेजिन करना होगा कि जो ऑब्जेक्ट है वो हमारे नीचे में, हम लोग उसको नीचे देख रहे हैं कि वो कैसा दिखेगा। तो कैसा दिख रहा है हम लोग को, ये हॉरिजॉन्टल सरफेस हमें दिखने वाला है, उसके बाद ये भी दिखने वाला है, और जो बीच का हॉरिजॉन्टल सरफेस है वो भी हमें यहाँ पर दिखने वाला है, बिकॉज हम टॉप से देख रहे हैं, टॉप से देख रहे हैं तो वो बीच का जो कट करके वहाँ से हटाया गया है, कट करके हटा दिया गया है, वो भी हमें दिखने वाला है टॉप से ऊपर से। सारे हॉरिजॉन्टल दिखने वाले हैं, बस बीच में हमें क्या दिखेगा, एक लाइन यहाँ पर, दो लाइन यहाँ पर दिखेगा, जो कटिंग है वहाँ पर, जो हमारा वो वाला पोर्शन डाउन में है वो भी बराबर में ही दिखेगा, बिकॉज टॉप में तो हमें हॉरिजॉन्टल सरफेस दिखता है, बट बीच में सिर्फ एक एक लाइन दोनों तरफ दिखने वाला है। तो हम लोग को टॉप व्यू में क्या बनाना होगा, टोटल डायमेंशन का रेक्टेंगल बन जाएगा, बीच में दो लाइन बन जाएगा, वही हमें रिप्रेजेंट करेगा टॉप व्यू। तो डायमेंशन देख लीजिए, यहाँ पर ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी है और ये भी ट्वेंटी है। उसके बाद विड्थ कितना है, ये जो डेप्थ है, ये ये डेप्थ कितना है, ये डेप्थ थर्टी है यहाँ पर दिया हुआ, तो ये थर्टी का बन जाएगा। तो सिक्सटी का तो ऑलरेडी वो ट्वेंटी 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 का तो है ही किया हुआ ड्रॉ, बस हमने क्या करना है ट्वेंटी नीचे चले जाना है, यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल और ट्वेंटी थर्टी के डिस्टेंस पे, सॉरी यहाँ पर थर्टी है, थर्टी के डिस्टेंस पे ये वाला गैप जो है वो आगे से बैक का जो डेप्थ है वो थर्टी है, तो थर्टी के डिस्टेंस पे हमें यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर देना है और उसको मिला देना है। टॉप व्यू काफ़ी सिंपल है, तो हमने टॉप व्यू यहाँ पर बना लेते हैं कैसे बनने वाला है। सबसे पहले एक्स वाई लाइन के नज़दीक में एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं जो हमें रिप्रेजेंट कर रहा है, जो ऊपर से हमें दिख रहा है रेक्टेंगल टाइप का, इतना बाई इतना का, वो हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। बीच वाले लाइन को डार्क कर लेंगे तो हमारा टॉप व्यू ईजिली बन जाएगा। तो सबसे पहले रेक्टेंगल बना लेते हैं। तो इसका डायमेंशन कितना है क्वेश्चन में, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी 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 का है, मतलब सिक्सटी का है। तो सिक्सटी का तो ऑलरेडी हमारे पास गैप मिला हुआ है, हम लोग बस इसी के parallel X Y line draw कर लेंगे, बिकॉज ये तो ऑलरेडी ट्वेंटी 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 सिक्सटी का ही है, तो हम लोग सिक्सटी का यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं। सिक्सटी का ड्रॉ करने के बाद फिर हम लोग यहाँ से आ जाएंगे थर्टी नीचे, थर्टी नीचे आ जाएंगे, थर्टी यहाँ आ रहा है, जहाँ पर भी आपका थर्टी आ रहा होगा वहाँ कर लीजिएगा, थर्टी थर्टी ड्रॉ हो गया। उसके बाद इसको मैच कर देते हैं।
टॉप में जो रेक्टेंगल दिखने वाला है वो हमने बना लिया, बस बीच में जो कटिंग पोर्शन है, मतलब थोड़ा सा गैप पर है, जैसे कि ऐसे हमें क्या है ऊपर में एक रेक्टेंगल दिख रहा है, फिर बगल में एक रेक्टेंगल दिख रहा है, फिर एक उसके बगल में रेक्टेंगल दिख रहा है, बट बीच में जो है मटेरियल रिमूव है, तो वो एज वहाँ पर आपको दिखने वाला है, कॉर्नर जैसा आपको वहाँ पर एज जैसा दिख रहा होगा। जैसे कि मैं आपको इमेज में दिखा दूँ, ऑलरेडी इस टाइप का हम लोग बनाए हुए हैं लास्ट क्लास में। तो यहाँ पर आपको एक एज दिख रहा होगा, आप लोग देखिए वहाँ पर ये वाला जो लाइन है, ये लाइन आपको टॉप व्यू में दिखने वाला है, ये लाइन और ये वाला लाइन, ये दोनों लाइन हमें टॉप व्यू में दिखेगा। तो ये लाइन हमें दिख रहा है, तो ये लाइन यहाँ पर हमें डार्क कर देना होगा बीच वाला, बिकॉज वो भी हमें टॉप व्यू में दिखने वाला है। तो उसको भी हम लोग यहाँ पर डार्क कर लेते हैं। ये हमने बना लिया है, टॉप व्यू में हमें यही दिखने वाला है। डायमेंशनिंग बस बचा हुआ है, तो टॉप व्यू ये सब मैं एक्स्ट्रा लाइन है तो इसको मैं रब कर दे रहा हूँ। आप लोग भी लाइट पेंसिल से अगर ड्रॉ हुआ होगा तो बहुत ज़्यादा अगर बाहर निकला हुआ होगा तो उसको आप रब ही कर दीजिएगा, देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है। बहुत ज़्यादा अगर एक्सटेंड किया हुआ होगा तो। और यहाँ पर डायमेंशनिंग इसका कर लेते हैं, ये हमारा बचा हुआ है, इसी के जस्ट नीचे कर लेंगे जहाँ पर फ्रंट का किया हुआ है। ये हो जाएगा थर्टी, ये थर्टी का दिया हुआ है क्वेश्चन में, आप देखिए यहाँ पर थर्टी है, बैक से जो फ्रंट का जो डेप्थ है वो थर्टी है, ये ट्वेंटी ट्वेंटी तो ऑलरेडी हमने डायमेंशनिंग कर ही दिया है, इससे ज़्यादा हमें टॉप व्यू में नहीं दिखेगा। अब हम लोग साइड व्यू में देख लेते हैं क्या दिखेगा। तो उसके लिए सबसे पहले रेफरेंस लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं, रेफरेंस लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, वो भी गैप अपने मन से आपको डिसाइड करना है, तो मैं अपने मन से यहाँ पर गैप ले लिया हूँ साइड व्यू का। एक्स वन वाई वन हो जाएगा, प्रोफाइल प्लेन है ये, प्रोफाइल प्लेन हमने ड्रॉ कर लिया। फ्रंट व्यू और टॉप व्यू से जो भी लाइंस हमने ड्रॉ करना होता है वो हम लोग कर लेते हैं लाइट पेंसिल से। उसके बाद फिर देखते हैं साइड व्यू में क्या दिखेगा, बिकॉज ये लाइन तो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टर जो है वो जाने वाला ही है, मतलब जो कंस्ट्रक्शन लाइन हम लोग ड्रॉ करेंगे वो तो जाएगा ही ना। तो इसको ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ से लाइट पेंसिल से, और यहाँ एक कॉर्नर है, एक कॉर्नर यहाँ, जो भी कॉर्नर्स होते हैं वहाँ से हम लोग को ड्रॉ करना होता है।
उसके बाद लास्ट वाला जो है यहाँ वाला वो, वो दिखेगा। बस थ्री लाइन ही है हमें यहाँ पर दिखने वाला, वो भी दिखेगा नहीं दिखेगा, कौन सा पोर्शन अंदर है कौन सा बाहर है उस पर हम लोग डिसाइड करेंगे। फिलहाल इसको लाइट पेंसिल से ड्रॉ कर लेते हैं। टॉप में बस यहाँ वाला और यहाँ वाला, और कोई तो कॉर्नर है नहीं जिससे हॉरिजॉन्टल लाइन हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये वाला कॉर्नर दिखेगा और ये वाला कॉर्नर दिखेगा, मतलब उससे प्रोजेक्टर कंस्ट्रक्शन लाइन जाएगा, वो तो दिखेगा। वो जब हम लोग विजुअलाइज करेंगे तब पता चलेगा कौन सा हमें दिखने वाला है कौन सा नहीं दिखने वाला है। हॉरिजॉन्टल लाइन पहले ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ से जो भी कॉर्नर होता है वहाँ से हम लोग प्रोफाइल प्लेन तक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते हैं। फिर हम लोग को वहाँ से आर्क के थ्रू हम लोग रोटेट कर देना होता है। रोटेट करके फिर हमें उसको साइड व्यू जो भी है, जहाँ पर हमें साइड व्यू बनाना होता है वहाँ पर हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। तो कर लेते हैं, मैं कंपास सेट कर लेता हूँ और सेट करके यहाँ पर इसको टर्न कर लेता हूँ। जैसे हम लोग करते थे, इस वाले पॉइंट को सेंटर लेना है और रेडियस यहाँ तक ले लेना है। फर्स्ट आर्क यहाँ से यहाँ रोटेट हो जाएगा। फिर क्या करना, सेंटर उसी को लेना है, फिर यहाँ से यहाँ तक का रेडियस, ये वाला पॉइंट से यहाँ तक का रेडियस, और फिर आर्क बना लेना है। तो मैं करके दिखा देता हूँ आपको, आप लोग बोर्ड पर देखिए। यहाँ तक रखा, यहाँ से यहाँ तक करके हमने इसको रोटेट कर दिया। थोड़ा सा ये छोटा हो जा रहा है, कर देता हूँ फिर भी। आर्क ड्रॉ हो गया है, बोर्ड पे थोड़ा सा स्लिप करता है जिसकी वजह से प्रॉब्लम होता है। ये आर्क हमने बना लिया है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जो भी पॉइंट्स मिले हैं हमें एक्स वाई लाइन पर रोटेट करने के बाद, आर्क बनाने के बाद, उसको हम लोग ऊपर की तरफ लाइट पेंसिल से ही रोटेट करके ऊपर पहुंचा देते हैं, शिफ्ट कर देते हैं। फिर बाद में देखेंगे कौन सा हमें डार्क दिखने वाला है, कौन सा लाइट दिखने वाला है। सबसे पहले जो पॉइंट आया है उसको हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा लाइन है उसको बाद में मैं रब करके दिखा दूंगा आपको। फिलहाल हम लोग अब देखते हैं कि साइड व्यू में हमें क्या दिखने वाला है। तो आप लोग वहाँ पर इमेज में देखिए, मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ बिकॉज यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ क्या दिखने वाला है। तो साइड व्यू में यहाँ से हम लोग देख रहे हैं, तो साइड व्यू में सबसे पहले ये वर्टिकल रेक्टेंगल जो है थर्टी बाई फोर्टी का या फोर्टी बाई थर्टी का आप लोग देख लीजिए, फोर्टी बाई थर्टी का हमें दिखने वाला है। तो फोर्टी कौन सा है, फोर्टी ये वाला है, इसका मतलब ये फोर्टी, थर्टी कौन सा है, ये थर्टी, यहाँ से थर्टी रोटेट होके गया, तो फोर्टी बाई थर्टी का रेक्टेंगल हम लोग को वर्टिकल टोटल कंप्लीट वाला दिखने वाला है। मतलब आगे का जो साइड व्यू हमें जो दिखने वाला है, जिधर हम लोग अभी फ़िलहाल अभी देख रहे हैं साइड में, उस साइड का जो कंप्लीट रेक्टेंगल है, जो टोटल हाइट है, वो टोटल हाइट मतलब यहाँ से यहाँ तक दिख रहा है, और हॉरिजॉन्टल जो भी है हॉरिजॉन्टल भी हमें दिख रहा है। तो थर्टी बाई फोर्टी बाहर वाला को सबसे पहले डार्क कर लेंगे। उसके बाद उधर और भी कोई तो एज है नहीं, तब क्या हमें दिखने वाला है, जो बैक में ये कटिंग पोर्शन है, जो मटेरियल टेन एम एम डेप्थ तक कटा गया है, कट करके रिमूव कर दिया गया, वहाँ से कट करके रिमूव किया गया, तो वो हमें दिख तो नहीं रहा है बट हमें वहाँ पर शो करना पड़ता है, जो भी कटिंग पोर्शन है वो बैक में है, तो उसको दिखाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो भी यहाँ से हॉरिजॉन्टल लाइन गया है उसको हम लोग डैश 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 से रिप्रेजेंट करते हैं, बिकॉज वो पीछे में कोई एज है बट हमें वो फ्रंट से, मतलब जिस साइड हम लोग खड़े हैं, जिस साइड से साइड व्यू देख रहे हैं उधर से हमें दिख नहीं रहा है, जिसकी वजह से हम लोग को वहाँ पर दिखाना पड़ता है कि बैक साइड में कोई एज है जो डैश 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 से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं कि वो हिडन फॉर्म में है, वो हमें दिख नहीं रहा है। बट जैसे कि इधर से हम देखेंगे तो ये वाला तो अंदर में है, अंदर में होने की वजह से ये पोर्शन हमें दिखेगा नहीं, बट हमें यहाँ पर साइड व्यू में दिखाना होगा कि वैसा कोई वहाँ पर एज है जो कि टेन एम एम का नीचे टेन एम एम गैप पर है, ऊपर से टेन एम एम गैप पर है। और फिर उसको कहाँ पर है वो कैसा दिखेगा वो फिर फ्रंट व्यू में देख लेंगे कि इतना वो कटिंग करके रिमूव किया गया है, बट हमें साइड व्यू में वो नहीं दिख रहा है। तो हम लोग को इस लाइन को डैश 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 रिप्रेजेंट करना होगा और बाहर बाहर को डायरेक्टली हम लोग बॉक्स में कन्वर्ट कर देंगे तो हमारा काम हो जाएगा। तो कर लेते हैं, सबसे पहले बाहर वाले को डार्क कर लेते हैं, उसके बाद फिर अंदर वाले को डैश डैश से रिप्रेजेंट कर देंगे। तो यहाँ पर फोर्टी का हो गया, तो फोर्टी बाई फोर्टी का रेक्टेंगल हम लोग को ड्रॉ करना है, फोर्टी बाई थर्टी का, फोर्टी बाई थर्टी का हम लोग ड्रॉ कर लेना है। जो भी एक्स्ट्रा लाइन है मैं यहाँ पर रब कर दूंगा, आप लोग लाइट पेंसिल से अगर बनाए होंगे तो रहने देना, अदरवाइज़ डार्क होगा तो उसको रब ही कर देना। इस वजह से आपको बनाना लाइट से ही है, जो भी बाहर का कंस्ट्रक्शन लाइन है। ये हमने ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पर अंदर वाला जो लाइन है उसको डैश डैश से रिप्रेजेंट करना है, बिकॉज ये वाला जो डेप्थ कट किया गया है वो हमें दिखने वाला नहीं है, तो वो हम लोग डैश डैश से रिप्रेजेंट कर देते हैं। Dash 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 represent कर रहा है कि वो हमारा कटिंग पोर्शन है। जो भी हल्का सा जो लाइट पेंसिल से मैंने ड्रॉ कर दिया था उसको रिमूव कर देता हूँ, बिकॉज डैश डैश क्लियर दिख नहीं रहा है। इस टाइप से हमें यहाँ पर दिखने वाला है। डैश डैश से हम लोग रिप्रेजेंट कर दिए हैं, फाइनल सॉल्यूशन हो गया। अब जो भी एक्स्ट्रा लाइन हमने यहाँ पर निकाला ड्रॉ किया था उसको मैं यहाँ पर रब कर देता हूँ थोड़ा सा वो बेटर अपीयरेंस के लिए, बाकी चीज़ें रहने देता हूँ। बाकी अंदर में जो कंस्ट्रक्शन लाइन आपका होगा लाइट पेंसिल से अगर होगा तो उसको एज इट इज़ रहने देना, आपको उसको रिमूव करने का ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर भी ये वाला जो बनेगा डैश डैश वो डार्क से बनेगा। उसके पहले जो मैंने लाइट पेंसिल से लाइन ड्रॉ किया था वो लाइट से अगर काफ़ी आपका दिख रहा होगा तब उसको रहने देना, अदरवाइज इस टाइप से डैश डैश करके आपको दिखा देना है। तो यहाँ पर हमने हाइट डेप्थ दिया हुआ है, ये आपको अगर विड्थ देना होगा, मतलब ये जो इसका क्या विड्थ है साइड व्यू में हमें क्या दिखने वाला है, मतलब डेप्थ उसको बोलते हैं अगर इस फॉर्म में, बिकॉज साइड में हमें वो दिख रहा है तो उसको हम लोग यहाँ पर शो कर देते हैं। अदरवाइज ऐसे फ्रंट व्यू में, टॉप व्यू में उसको हम लोग ऑलरेडी ऑलरेडी शो किए हुए हैं। टॉप व्यू में जो हाइट दिखता है वो हमें साइड व्यू में डेप्थ के फॉर्म में दिखता है।
एरो हेड आपको थ्री एस टू वन के रेशियो में अच्छे, मतलब इसी तरह से बनाना है कि लगे वो कि थ्री एस टू वन में है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा टाइम सेव करने के लिए जल्दी बना देता हूँ आपको, बिकॉज अगर थ्री एस टू वन के रेशियो में मेज़र करके बनाना हुआ तो काफ़ी टाइम यहाँ पर लग जाएगा। तो ये फाइनल सोल्यूशन हमने बना लिया है। जो भी हमें ज़रूरत था वो हमने फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू में हमने बना लिया है। तो यहीं पे इसको स्टॉप करते हैं। इस रिलेटेड जो भी डाउट होगा वीडियो का कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अपना एक टेलीग्राम पर भी ग्रुप बना हुआ है, उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहें तो वहाँ भी ग्रुप ज्वाइन करके कोई भी क्वेश्चन अगर आपसे हो, आपका हो अगर पर्सनली मुझसे, तो आप वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Objective Ques का भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहें तो उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके वहाँ से 100 प्लस Objective Ques पढ़ सकते हैं, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे दो वीडियो मैंने Objective Ques का भी अटैच किया है, इस प्लेलिस्ट में वो डाला हुआ है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं, वहाँ से भी आपके बहुत सारे Objective Ques क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो को यहीं पर स्टॉप करते हैं। वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और वीडियो कैसा लगा एक बार वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो को देखने के बाद अपने फ्रेंड सर्कल में भी इसको शेयर कीजिएगा, जो आपके कॉलेज ग्रुप है उस-, उसमें भी शेयर कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देख पाएँ। Thank you so much, good bye.